आज जिस अभ्यास के विषय में हम बात कर रहे हैं, इस अभ्यास के विषय में हठयोग प्रदीपिका में कहा गया है कि इस अभ्यास को करने वाले अभ्यासी के लिए कोई भी आहार अपथ्य नहीं रहेगा। इस अभ्यासी की जो जठराग्नि है, कहा गया है कि वो इतनी अधिक बढ़ जाएगी, उसका पाचन इतना दुरुस्त हो जाएगा कि उसके लिए कोई भी आहार अपथ्य नहीं रहेगा, यानी कि वो जो भी खाएगा उसे सरलता से वो डाइजेस्ट हो जाएगा, हजम हो जाएगा। ये भी कहा गया है कि अभ्यासी अगर विष भी ग्रहण कर लेगा तो विष भी अमृत के समान हो जाएगा। इस तरीके से जो उपमा हमारे योगी देते हैं वो इसलिए देते हैं जिससे कि एक सामान्य अभ्यासी उस अभ्यास के महत्व को समझ सके और श्रद्धापूर्वक उस अभ्यास को निरंतर करे। साथ ही साथ इस अभ्यास के विषय में ये भी कहा गया है कि अगर टीबी की समस्या है, लंग्स में इन्फेक्शन है, लंग्स से संबंधित कोई भी समस्या है तो इस अभ्यास से वो भी समाप्त हो जाएगी, क्योंकि इस अभ्यास में हम कुंभक का अभ्यास करते हैं और कुंभक लंग्स से संबंधित समस्याओं को समाप्त भी करता है और आपके लंग्स की कैपेसिटी को भी बढ़ा देता है। रक्त की शुद्धि अच्छी तरीके से होती है और आपके पूरे शरीर में प्राणवायु का स्तर इस अभ्यास से बढ़ना शुरू हो जाता है। ये भी कहा गया है कि अगर किसी व्यक्ति को ब्लोटिंग की समस्या रहती है, गैस बनती है, वायु विकार है, उसमें भी ये उपयोगी है और अगर किसी व्यक्ति को कॉन्स्टिपेशन की समस्या रहती है उसमें भी ये अत्यंत उपयोगी अभ्यास रहेगा। हमने ये भी पाया है कि इस अभ्यास से यौन संबंधित जो समस्याएं हमारे युवाओं को रहती हैं या महिलाओं में भी कई प्रकार की समस्याएं रहती हैं, उनमें भी इससे बड़े ही अच्छे लाभ मिलते हैं। साथ ही साथ आपकी स्पाइन की तरफ ब्लड का सर्कुलेशन इस अभ्यास से बढ़ना शुरू हो जाता है और वही सर्कुलेशन आपके मस्तिष्क की तरफ भी फिर बढ़ता है और इससे निश्चित रूप से आपके मस्तिष्क के ऊपर बड़े ही अच्छे प्रभाव पड़ते हैं, स्मृति बेहतर होती है, आप सक्रिय हो जाते हैं। आज का जो ये हमारा अभ्यास है ये है महामुद्रा का अभ्यास। इस अभ्यास के दो चरण होंगे। पहले चरण में थोड़ा सरल आपको ये अभ्यास पड़ेगा और जो दूसरा चरण होगा वो थोड़ा सा एडवांस होगा, वो थोड़ा सा ज़्यादा उच्च अभ्यास होगा, लेकिन उसमें आपको तब जाना है जब आपका प्रथम चरण का अभ्यास बेहतर हो जाए, ठीक से आप करने लगें और अभ्यास में ठहरने लगें। किस तरीके से करना है अब इस विषय को आप ठीक से समझ लें।
आपको अपने दोनों पैरों को इस तरीके से दंडवत आगे की तरफ कर लेना है। उसके बाद अपने एक पैर को आपको यहाँ पर इस तरीके से मोड़ना है और पीछे लेकर के आना है। अब ये जो आपका पैर है जो आपने मोड़ा है, चाहे आप पहले दाएं पैर को मोड़ लें चाहे बाएं पैर को मोड़ लें, वो आपकी स्वतंत्रता है। इस पैर की एड़ी को आपको पीछे ला करके अपनी जननेंद्रिय और गुदा के मध्य में स्पर्श कराना है। इस तरीके से आप जब स्वाभाविक इस पैर को पीछे लाएंगे तो ये पीछे वहीं आकर के स्पर्श होगा जो आपका मूलाधार चक्र का स्थान होता है। इस पर खाली स्पर्श नहीं कराना है, स्पर्श के बाद इसको इस तरीके से पीछे एड़ी का एक दबाव बनना चाहिए वहां पर, इस बात का आपको ध्यान रखना है। ये जो आपका पैर है ये आपके सीधे वाले पैर के नीचे अगर चला जाता है थोड़ा, ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई समस्या नहीं। महत्वपूर्ण यही है कि पीछे पूरा सटे। और जब ये आपकी एड़ी का दबाव आपके मूलाधार पर बनता है तो मूलाधार के स्थान पर एक सक्रियता आने लगती है और मूलाधार से ऊपर आपकी चेतना उठने लगती है। मूलाधार चक्र से जब आप ऊपर उठते हैं तो उससे तामसिकता, आलस्य, डिप्रेशन, स्ट्रेस, कामुक विचार, इस तरीके की स्थितियां समाप्त होती हैं और विचारों में एक ठहराव आपको अनुभव होने लगता है। तो ये आपने समझा, इस तरीके से हमने अपने पहले पैर को पीछे ला करके स्पर्श कराया। अब क्या करना है, जो पैर आपका ये सीधा है इसके अंगूठे को पीछे खींच करके रखें, ध्यान रखना है। साथ ही पैर आपका इस तरीके से बगल में अगर चला जाएगा तो ये जो पूरी स्ट्रेच आनी है ये समाप्त हो जाएगी। ध्यान रखें, ये एक मुद्रा का अभ्यास है और मुद्राओं में आसनों से अधिक बारीकी और सक्रियता की जरूरत होती है, तो इसे बड़े ही ध्यान से आपको समझना है। तो पैर बाहर नहीं जाएगा, सीधा रखेंगे, अंगूठे को पीछे की तरफ खींच करके रखेंगे। यहां से अपनी कमर को अब आप पूरा सीधा करें, क्योंकि अगर कमर सीधी नहीं करेंगे तो आपके उदरगत जो अंग हैं उनके ऊपर एक दबाव बना रहेगा। देखें, अगर आप इस तरीके से मोड़ करके कमर को नीचे जाते हैं तो मेरे पेट के ऊपर एक दबाव बन गया और जो ये दबाव है इसने मेरे स्टमक, इंटेस्टाइन, पेनक्रियाज सभी अंगों को दबा लिया है। लेकिन अगर यहीं पर मैं इस तरीके से सीधा करता हूं अपने मेरुदंड को तो ये पूरे जो उदरगत अंग है ये रिलीज हो गए, इन पर कोई दबाव नहीं है। तो इस तरीके से पहले हाथों को ऊपर उठा करके आपको पूरा खींच लेना है, जिससे कि पाचन के अंगों पर कोई दबाव ना आए। उसके बाद आपको इस तरीके से जाना है और अपने पैर को इस तरीके से पकड़ लेना है। अंगूठे को इस तरीके से भी होल्ड कर सकते हैं और पैर को भी ऐसे होल्ड कर सकते हैं। जितना हो सके कमर को सीधा रखने का आप प्रयास करेंगे। एक पैर से 3 बार अभ्यास करना है, पैर बदलकर दूसरे पैर से फिर 3 बार अभ्यास करना है। एक बार थोड़ा सा बगल से भी हम आपको दिखा देते हैं।
तो इस तरीके से हमने सटाया और यहाँ पर हमने इस तरीके से खींचा और हम इस तरीके से फिर आगे जाते हैं। हमने होल्ड किया, कमर को हमने सजगतापूर्वक फिर से सीधा किया और पैर को पूरा पीछे खींचा। एक यहाँ पर भी पूरा खिंचाव आएगा और यहाँ पर ऐसे हम रुके। अब यहाँ पर ध्यान क्या रखना है, पूरा सांस पहले अंदर की तरफ भरेंगे और सांस को अंदर ही होल्ड करेंगे। उसके बाद हम जालंधर बंद लगाएंगे, यानी कि ठुड्डी को अपनी छाती से स्पर्श कराएंगे। साथ ही जहां आपकी एड़ी पीछे आकर के स्पर्श हो रही है, वो जो मूलाधार का स्थान है वहां पर भी संकुचन करना है। ये मूल बंद का अभ्यास होता है। तो इसको संकुचित आप सहज कर लेंगे क्योंकि आपको पता है कि आपकी एड़ी कहां पर स्पर्श हो रही है, तो बिल्कुल आसानी से आपके लिए मूल बंद भी आसान हो जाएगा इस अभ्यास से। तो यहां पर एक संकुचन बनाना है और जालंधर लगाना है, सांस को पूरा अंदर भर के होल्ड करना है। जब तक सांस को अंदर भर के होल्ड कर सकें तब तक अभ्यास में रुके रहना है। तो देख लें एक बार, हम इस प्रकार की स्थिति में आए, हमने सांस को पूरा अंदर भरा, ये हमारा एक होल्ड हुआ, एक कुंभक हुआ, तो हमारा ये एक अभ्यास हुआ। ऐसे ही यहीं पर रुके रहेंगे, फिर से सांस को आप अंदर भरेंगे, फिर से आप मूल बंद लगाएंगे, जालंधर बंद लगाएंगे और जितनी देर तक होल्ड करके रख सकें उतनी देर तक अभ्यास को होल्ड करेंगे। ये आपका एक अभ्यास हो गया। फिर ऐसे ही दूसरा और तीसरा। इस पैर से इस स्थिति में आपने तीन अभ्यास कर लिए। अब आपको पैर को बदलना है और पैर को बदल के आपको दूसरा, दूसरे पैर से भी तीन अभ्यास करने हैं। ये आपका पहला चरण हुआ, जो हमने आपको कहा कि आपके दो चरण इस अभ्यास के रहेंगे, तो ये आसान वाला पहला चरण आपका हो गया। इसके बाद जो चरण हमारा है उसे आप समझें। इसमें सांस को पूरा बाहर छोड़ना है, रेचक करना है और रेचक करने के बाद होल्ड करना है, यानी कि इसमें बाह्य कुंभक का अभ्यास रहेगा। देखिए इसमें बड़ी ही सावधानी से आप समझ लें।
तो इस प्रकार की स्थिति में हम आए, हम आपको दूसरे पैर से करके बता रहे हैं। एक पैर को हमने मोड़ा, पीछे हमने पूरा सटाया और इस तरीके की स्थिति में हम आ जाते हैं। अब यहां पर आने के बाद हम उसी तरीके से उसी स्थिति में जाएंगे, लेकिन इस बार पूरा सांस को हम बाहर छोड़ेंगे और बाहर छोड़ के होल्ड करेंगे। जैसे ही आप सांस को बाहर छोड़ेंगे तो आपका पेट स्वाभाविक अंदर की तरफ जाएगा, पेट अंदर की तरफ जाएगा। तो इसमें हमें जालंधर बंद भी लगाना है, मूल बंद भी लगाना है, जो पीछे के अभ्यास में हमने आपको बताया। और जैसे ही सांस को पूरा बाहर छोड़ा, कुछ तो पेट आपका अंदर की तरफ स्वाभाविक जाएगा और थोड़ा प्रयास पूर्वक पेट को थोड़ा अंदर की तरफ संकुचित करना है, बहुत ज्यादा नहीं करना है, हानि हो सकती है, लेकिन बिल्कुल हल्के से आराम से जितना आप स्वाभाविक पेट को थोड़ा अंदर की तरफ खींच सकेंगे उतना आपको खींचना है। तो इससे आपके पेट के अंगों पर बड़ा ही अद्भुत प्रभाव पड़ता है। और जो हमने कहा जठराग्नि तीव्र होती है और आपको पाचन के स्तर पर आपके बड़े अच्छे लाभ देखने को मिलेंगे इस अभ्यास से। स्पाइन इसमें एक्टिव हो ही रही है, जालंधर बंद हम कर रहे हैं तो एक खिंचाव पूरा नीचे से लेकर ऊपर तक स्पाइन पर यहां पर आ रहा है। और जो हमने कहा ब्लड का सर्कुलेशन स्पाइन की तरफ बढ़ना शुरू होता है, ब्रेन अलर्ट होता है, मेमोरी अच्छी होती है। एक बार देख लें कि इस पैर से ये बाह्य कुंभक के साथ अभ्यास कैसे करना है। सांस को पूरा अंदर भरा, सांस को बाहर छोड़ते हुए आगे की तरफ गए। अब यहां पर आपने फिर से एक बार गहरा सांस अंदर लिया, सांस को पूरा बाहर छोड़ा। इस तरीके का ये अभ्यास होगा। एक बार हमने थोड़े समय के लिए आपको करके बताया, आपको जितना आप बाहर होल्ड कर सकें उतना होल्ड करना है। एक बार किया, दूसरी बार किया, तीसरी बार किया, इसी तरीके से फिर दूसरे पैर से पहली बार किया, दूसरी बार, तीसरी बार। जो हमने आपको प्रथम चरण बताया लगभग एक महीने तक उसे ही करें और उसके बाद ये आप द्वितीय चरण बाह्य कुंभक के साथ ये अभ्यास आपको करना है। इससे आपको बड़े अच्छे लाभ मिलेंगे। जब आपका ये दूसरा अभ्यास परिपक्व हो जाए तो आप तीन बार उस अभ्यास को और उसके बाद इस अभ्यास को, दोनों अभ्यासों को साथ-साथ कर सकते हैं। या फिर आपके पास कभी समय कम है तो आप सीधा दूसरे अभ्यास को बाह्य कुंभक के साथ जो हम कर रहे हैं उसको भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये महामुद्रा का पूरा अभ्यास आपका रहेगा। कुछ स्थानों पर ऐसा भी कहा गया है कि एक पैर से सात बार या आठ बार, दूसरे पैर से सात बार या आठ बार करें, लेकिन वो प्रारंभिक अभ्यासी के लिए काफ़ी ज़्यादा हो जाता है अभ्यास, इसलिए हमने कहा कि तीन-तीन बार आपको ये करना है, इतना आपके लिए काफ़ी होगा। ध्यान एक और रखें कि जब आप ये अभ्यास कर रहे हैं तो इन अभ्यासों से अलग आप सांस को अंदर भर के अंदर रोकने का अंतः कुंभक, बाहर छोड़ के बाहर रोकने का बाह्य कुंभक, ये अभ्यास आप सुखासन में बैठ करके अलग से भी करते रहें। इससे ये होगा कि आपका जो आपके लंग्स की कैपेसिटी है सांस को होल्ड करने की बाहर या अंदर, वो बढ़ जाएगी और आप महामुद्रा के अभ्यास में लंबे समय तक रुक सकें। तो परम हितकारी और उपयोगी अभ्यास हमने आपके साथ साझा किया, जो कि एक नहीं अनेक प्रकार के लाभ रखता है और आपको बड़े फायदे इससे मिलने वाले हैं। इस अभ्यास को आप अपने अभ्यास क्रम का हिस्सा बनाएं और इससे लाभ लें। ये सभी के लिए उपयोगी है। कोई व्यक्ति अगर जिम में जाकर के व्यायाम करता है, कोई अन्य प्रकार के व्यायाम करता है, उसके लिए भी ये उतना ही उपयोगी है। इससे आपके शरीर की एक स्ट्रेचिंग भी होगी और आपको जो हमने दूसरे लाभ कहे हैं वो तो मिलेंगे ही। तो ये अभ्यास हमारे सभी बंधुओं के लिए उपयोगी हो, सहायक हो, हम ऐसी ही कामना करते हैं। आज के लिए आपके लिए यही मार्गदर्शन था। भविष्य में अन्य महत्वपूर्ण विषयों पर मार्गदर्शन होता रहेगा। सभी के लिए प्रार्थना, सभी के लिए मंगल कामना। आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।